हनुमान जी की पूजा सबसे जल्दी मनो कामनाएं पूर करने वाली मानी गई है सनिवार के दिन हनुमान जी को प्रशन करने के लिए विशेश उपाय करें तो कुछ ही समय में किस्मत चमक सकती है ये खास उपाय आपकी हर मनो कामना पूरी कर सकती है और सभी कस्टों का निवारण कर सकती है सनिवार के दिन राम मंदिल में जाएं हनवान जी के मस्तक का सुन्दूर दाहिने हाथ के अमूठे से लेकर सीथा माता के स्री रूप के स्री चर्णों में लगा दें मनों कामना पूरी करने के लिए प्रात्ना करें सनिवार की सुबह इसनान करने के बाद बढ़ के पेल का एक पत्ता तोड़ें और इसे साप पानी से धूलें अब इस पत्ते को कुछ देर हनवान जी के सामने रखें इसके बाद इस पर केशर से शिरी राम लिखें अब इस पत्ते को अपने पर्स में रख लें साल भर आपका पर्स पैसों से भरा रहेगा नमर तीन हनुवान जी की क्रपा पाने के लिए सनिवार के दिन व्रत करके साम के समय भूंदी का प्रशाद बाटने से भी पैसों की तंगी दूर हो जाती है नमर चार सनिवार को साम के समय हनवान जी को केवडे का इत्रवा गुलाव की माला चड़ाएं हनवान जी को खुस करनी का ये सबसे सरल उपाए है नम्मर छे जीवन की समस्त समस्याओं के निवारण के लिए सनिवार की साम हनवान जी के मंदर में जाएं और राम रक्षा इस्तरोत का पाठ करें सनिवार की साम को हनुआन मंदिर में जाएं एक सरसों के तेल का और एक सुद्ध घी का दीपक जलाएं वही बैट कर हनुआन चालिसा का पाठ करें हनुआन जी की क्रपा पाने का ये अचू को पाय है सनिवार के दिन हनुआन जी के पैरों में फिटकरी रखें फिर जिन्हें बुरे सपने आते हों वे अपने इस रहाने इस फिटकरी को रखें बुरे सपने नहीं आएंगे नमर नो यदि कोई व्यक्ति पैसों की तंगी का सामना कर रहा है तो स्री प्रती मंगलवार और सनिवार को पीपल के ग्यारा पत्तों का यह उपाय अपनाना चाहिए ब्रह्म मूर्त में उठें इसके बार नित्य कर्मों से निर्वित होकर किसी पीपल के पेड़ से ग्यारा पत्ते तोड़ लें पत्ते पूरे होने चाहिए कहीं से टूटे या खंडित नहीं होने चाहिए इन 11 पत्तों पर स्वक्ष जल में कुम्कुम या अश्ट गंद या चंदन मिलाकर इससे शिरी राम का नाम लिखें नाम लिखते समय हनुमान 40 अका पाठ करें जब सभी पत्तों पर शिरी राम लिख यह हुए इन पत्तों की एक माला बनाएं इस माला को किसी भी हनुमान जी के मंदिर जाकर वहां बजरंग वली को अर्पित करें इस प्रकार यह उपाय करते रहें कुछ समय में सकारात्मक परिणाम प्राप्थ होंगे